हेलो दोस्तों कैसे हैं आप आज इस वीडियो में हम बात करेंगे specially CMA student के साथ जो December 2020 में exam देने वाले हैं मैं CLC education के बिहाफ पे आपके साथ discuss करूँगी कुछ CMA institute की notifications और updates जो December attempt के बच्चों के लिए आई हैं आप अगर बोर्ड पे देखेंगे तो मैंने कुछ points लिखे हुए है CMA foundation के लिए और CMA inter and final के लिए ये वो main points हैं जो हर एक student को पता होना चाहिए जो December में exam देने वाले हैं जैसा कि हम जानते हैं institute ने CMA foundation वाले बच्चों को सिर्फ एक option दिया है home based online examination का और वहीं पे institute ने inter और final वाले बच्चों को तीन option दिये है home based online examination center based online examination opt out from examination हम तीनो options में देखेंगे कि institute ने क्या क्या conditions रखी है अगर हम CMA foundation की बात करें मैंने अभी बताया कि CMA foundation के student के लिए only one option है home based online exam तो इस exam में इस online exam में क्या क्या condition है क्या pattern है वो सब हम इस वीडियो में देखते हैं तो CMA foundation का जो exam होगा online exam होगा वो रहेगा 5 दिसंबर खो और 5 दिसंबर को ही आपके चारो paper हो जाएंगे तो pattern कुछ इस तरीके से है सुभा 10 से 12 बज़े तक आपका paper 1, paper 2 याने की equal account का paper हो जाएगा और फिर थोड़ा gap मिलेगा फिर दो बज़े से लेकि चार बज़े तक आपका paper 3 और paper 4 हो जाएगा low और mass का paper मतलब 5 दिसंबर को ही CMA foundation exam चारो हो जाएंगे और दो-दो घंटे में आपके दो-दो paper हो जाएंगे वहीं पे अगर हम इंटर वाले बच्चों और final वाले बच्चों की बात करें तो इन्हें option मिला है option 1, option 2, option 3 center based, home based और opt-out का अब इन options में क्या conditions रखी है institute ने वो हम देख लेते हैं अगर option 1 की बात करें यानि की center based online examination की बात करें तो इस option में बच्चों को जो center मिलेगा वो center वही रहेगा जो आपने examination form में center choose किया था वही center रहेगा उसी center पर जाके आपको online exam देना होगा और जो exams की details रहेगी वो आपके admit card में institute सारी provide कर देगा जो admit card का अभी आपका notification नहीं आया है जैसे ही notification आएगा हम आपको inform करेंगे और यहाँ पे आपको center based online exam में आपको blank sheet मिलेगी desktop मिलेगा necessary facilities जो भी है वो सब provide की जाएगी center based online examination में institute की तरफ से लेकिन अगर वहीं पे आप option 2 यानि की home based online exam का option choose करते हैं तो इसमें आपका खुद का laptop desktop होना चाहिए जैसे कि अभी हमने CMA foundation के लिए pattern देखा ठीक है तो अब यह exam बच्चे कैसे दे सकते हैं वो दे सकते हैं यह online exam mobile mode से, laptop mode से desktop mode से या tab से लेकिन वहीं पे इंटर वाले बच्चों को institute ने mobile का option नहीं दिया है इंटर वाले बच्चे desktop, laptop या fit tab से online exam दे सकते हैं तो यह main difference है CMA foundation और inter final वाले student के लिए तो कुछ main difference और similarity हम इसमें discuss करेंगे जो notification में institute ने बताया है तो मैंने option 2 पे थी मैंने क्या बोला कि home based online exam में बच्चे के पास खुद का laptop, desktop या tab होना चाहिए exam देने के लिए और जो main condition रखी है institute ने वो यह रखी है कि अगर कोई भी technical issue आता है exam के time पे duration exam में अगर आपका internet connectivity खराब हो जाता है या internet थोड़ा गड़ बढ़ा गया आपका या फिर आपके laptop या desktop या tablet में कोई issue आ गया कुछ भी आ सकते है technical issues तो कुछ भी आ सकते है technical चीज़े है या फिर आप suppose online exam देते वक्त एक second दो second के लिए अपने system से आगे पीछे गए तो तब भी condition खराब हो सकते है तो home based online exam totally risky है और option 3 है आपका opt out from exam मतलब इसमें आप exam से opt out कर सकते हैं इस attempt से आप दूसरे attempt में जा सकते हैं इसमें आपको एक benefit क्या दिया इंस्टिूट ने जो आपके examination fees आप already pay कर चुके हैं वो next attempt के लिए carry forward कर दी जाएगी तो यह benefit बच्चों को मिला है अगर मैं COC की faculty की बिहाफ पर बताओ तो हम लोगों का यह suggestion है आपके लिए आप CMA student के लिए कि अगर आप December attempt में पूरे prepared है और exam देना चाहते हैं तो आपको option 1 यानि की center based online exam का option चूज करना चाहिए यह सी वेक suggestion है COC education की faculty की तरफ से और अगर आप fully prepared नहीं है आपको थोड़ा सा भी doubt रहता है तो आप opt out कर लीजिए इस exam से option 2 जो है ना home based online exam यह बहुत ज़्यादा risky है हमारी तरफ से suggestion है बस चोटा सा मानो ना मानो वो आप पे depend करता है बच्चो लेकिन हम तो यही बोलेंगे कि अगर आप fully prepared है exam देना चाहते हैं तो center based में जाए और अगर आप fully prepared नहीं है exam देने में थोड़ा खिच-खिचा रहे हैं डर रहे हैं तो आपको opt out from examination वाला option चूज करना चाहिए अब हम कुछ pattern के साथ साथ discuss करते हैं कि exam का marks क्या रहेगा CMA foundation के लिए notification आ चुका है कि उनका exam जो रहेगा उसमें 100 marks का each subject का रहेगा मतलब हर subject में 100 marks का रहेगा जिसमें आपके 50 questions रहेंगे मतलब एक subject में 50 questions 100 marks जिसका मतलब हर एक question आपका two marks का रहेगा इसमें आपका exam pattern रहेगा वो totally mcq रहेगा CMA foundation में और वहीं पर अगर आप इंटर की बात करें तो आपका mcq और descriptive आपका बोत रहेगा mcq और descriptive type questions दोनों तरह के questions आपको इंटर और final वाले बच्चों के लिए मिलेंगे इसमें आपके लिए कोई negative marking नहीं है और same inter final वालों के लिए भी कोई negative marking नहीं है आप बेफिकर होके exam दे सकते हैं कोई negative marking आपकी नहीं हो रही है और इसमें एक main point है कि जब आप exam दे रहे होंगे तो आपके पास government ID proof यानि की water ID, driving license, आधार और student ID होना चाहिए same inter के लिए भी हम assume कर लेते हैं कि यहीं रहेगा अभी इसके लिए कोई clarification notification नहीं आई है जैसे ही आती है वो हम आपको बता देंगे लेकिन हम ऐसा ज्यूम करके चलते हैं कि इंटर और final के लिए भी यह condition सेम रहेगी और आपका exam में मैंने बता दिया main difference इस वाले point के लिए कि आप जो cm foundation के student है वो mobile, tab, laptop, desktop से चार ओप्शन से exam दे सकते हैं मतलब को यह चूज करके और inter और final वाले बच्चों के पास mobile का option नहीं है ठीक है तो आपको mobile का option नहीं मिला है आपके पास सिफ तीन option है या तो laptop या तो desktop या फिर tab और आपको दोनों केस में मतलब अगर आप foundation के बच्चे हैं या फिर inter और final के बच्चे हैं दोनों केस में आपको उसका login credential और url link बहुत जल्दी institute के तरफ से मिल जाएगा आपकी register email id पे या फिर sms के थ्रूँ आपके register contact number पे तो exam से कुछ दिन पहले ये institute आपको provide कर देगा बाकी कोई भी further details information कुछ भी आएगी तो वो हम आपको provide करते रहेंगे एक चेच और में discuss कर देती हूं इंटर final वाले बच्चों के लिए आज last date है opt out center based या home based option चूज करने का आज के दिन में अगर आप चूज नहीं करते हैं कोई भी option तो institute ये माल लेगा कि आप center based exam देंगे मतलब आपका खुद पर खुद convert हो जाएगा center based के लिए मतलब आपको फिर center पे जाके exam देना पड़ेगा अगर आप कोई भी option आज की date में नहीं fill करेंगे तो बाकी ये ही main points है जो आपको सभी को पता होना चाहिए कोई भी doubts या कुछ भी confusion रहती है तो आप हमसे बात कर सकते हैं हमारे दियोवे नंबर पे और आपको link भी हम provide कर देंगे कि कहां पर जाके आप ये option चूज कर सकते हैं थैंक्स फों स्यूसी तीम